आज बात करने वाले हैं आपसे कि हमारी गाड़ियों में Clutch क्यों दिया जाता है। क्या हमें Clutch दबा के ही हर बार Brake लेना चाहिए या कभी-कभी जो है बगैर Clutch के भी हम लोग Brake ले सकते हैं, और कितने स्पीड पर जो है हम लोग को Gear चेंज करने चाहिए, ये सब के बारे में आज आपको कंप्लीट इस वीडियो में बात करने वाला है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं Gear को कब और कैसे हम लोग को बढ़ाना चाहिए या घटाना चाहिए। उसके बाद बात करेंगे Brake और Clutch के बारे में। तो Gear जो है वो आप 0 से 15 के बीच में जो है फर्स्ट Gear आप बढ़ा सकते हैं। फर्स्ट Gear का मतलब ये नहीं होता है कि आपको चलना ही है फर्स्ट Gear में। फर्स्ट Gear का मतलब होता है कि आप 0 से स्टार्ट करें, किसी चीज़ को आप मोमेंट में ला रहे हैं, उसको चलने की गति में उसे ला रहे हैं, इसीलिए जो है फर्स्ट Gear दिया जाता है। फर्स्ट Gear में आप जब चलें 0 टू 15 पर आप पहुंच जाएं, उसके बाद जो है 15 के बाद आप सेकेंड Gear लगा सकते हैं। सेकेंड Gear का हाईएस्ट स्पीड 30 है। मैं हाईएस्ट स्पीड इसलिए बता रहा हूँ कि उतना जो है लास्ट हो जाता है। इससे आप पहले भी शिफ्ट कर सकते हैं थर्ड Gear पर, जैसे कि आप 15 से 20 पर गए, 20 के बाद भी आप जो है थर्ड Gear पर जा सकते हैं। मैं आप सबको ये हाईएस्ट लिमिट बता रहा हूँ, क्योंकि मैं ऐसा नहीं बता रहा हूँ कि आप 30 के स्पीड पर 4 Gear पर नहीं जा सकते, आप जा सकते हैं, लेकिन मैंने जो बताया वो हाईएस्ट लिमिट है। जैसे कि सेकेंड Gear में आप 15 से 30 के बीच में जो जा रहे हैं वो हाईएस्ट लिमिट है, वो गाड़ी की आपकी मैक्सिमम क्षमता है। उसके बाद से आप रेव करिएगा, बहुत ज़्यादा लोड आपकी गाड़ियों पर पड़ेगा, उसके वजह से जो है आपकी इंजन में प्रॉब्लम आ सकती है, आपके Clutch में प्रॉब्लम आ सकती है, आपके गियर बॉक्स में प्रॉब्लम आ सकती है। तो जो मैंने बताया उस पर आप ज़रूर ध्यान दें, उससे पहले ही आप शिफ्ट कर लें तो ज़्यादा बेटर होगा। तो चलिए आप बात कर लेते हैं कि गियर बॉक्स काम कैसे करता है और हमारे पीछे वाली जो व्हील है वो कैसे रोटेट होती है Gear के पावर से। तो जो फर्स्ट Gear होता है उसका रोटेशनल, जैसे कि Gear जो है अगर एक बार पूरा रोटेट होती है तो पीछे वाला जो हमारा व्हील है वो भी सेम एक बार ही रोटेट होता है। उसके बाद सेकेंड Gear जो है वो अगर एक बार रोटेट होती है तो हमारे पीछे वाली जो व्हील है वो 3 बार रोटेट होती है, मतलब कि एक अनुपात तीन में उसका जो है सेट उसे किया होता है। उसके बाद जो है जब थर्ड Gear पर आते हैं, तो एक बार अगर जब थर्ड Gear रोटेट होगी तो पीछे वाली आपकी व्हील जो है करीबन 4 से 5 बार रोटेट होती है। जब आप फोर्थ Gear पर जाते हैं तो जब एक बार आपकी फोर्थ Gear रोटेट होगी तो पीछे वाली व्हील आपकी जो है करीबन पाँच से छः बार वो एक बार में रोटेट हो जाती है। बस यही नियम जो है इस पर लागू होता है। अगर आपने साइकिल देखी होगी गियर वाली तो उसका जो है खुला होता है, आप उसमें आसानी से समझ सकते हैं किस तरह से छोटा से बड़ा गियर जो है बढ़ते जाता है और आपकी जो है हल्की सी पावर में आपको ज़्यादा आउटपुट देखने को मिलता है। इसीलिए जो है गियर का इस्तेमाल किया जाता है जिससे कि आपको ज़्यादा आउटपुट मिले कम पावर में। अब बात कर लेते हैं गियर कम करने की। ये बात करेंगे आपको जब आप ब्रेक लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं बाइकों में Clutch क्यों दिया जाता है। तो Clutch का मेन काम होता है आपकी जो गियर है उसे स्मूथली बगैर किसी झटके के हम उसे ट्रांसफ़र करना। जैसे आप फर्स्ट से सेकंड पर जा रहे हैं, सेकंड से थर्ड पर जा रहे हैं, तो आपको किसी तरह का झटका महसूस ना हो, या आप अप शिफ्टिंग कर रहे हो या डाउन शिफ्टिंग आप कर रहे हो, इसमें जो है आपको किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं हो। अगर आपने भी कभी बगैर Clutch के गियर को कम या ज़्यादा किया होगा तो आपको पता होगा कि किस तरह से वो झटका देती है। झटका नहीं देती है बल्कि गियर और Clutch के बीच में जो घर्षण होती है उसी को जो है हमें नॉइज़ या झटका हमें महसूस होता है। Clutch का जो मेन काम है वो है स्मूथली गियर को शिफ्ट करना। इंजन से जो पावर आती है वो Clutch से होते हुए ही गियर में जाती है, डायरेक्ट जो है गियर में नहीं जाती है, बल्कि इंजन से होकर Clutch में, Clutch से होकर गियर में, गियर से होकर चेन या बेल्ट के थ्रू जो है आपके पीछे वाले चक्के में जाती है। तो अब बात कर लेते हैं क्या हम बगैर Clutch दबाए हुए ब्रेक दबा सकते हैं। तो बिल्कुल आप दबा सकते हैं, लेकिन उसका एक कंडीशन है। जैसे कि अगर आप पैनिक सिचुएशन में हैं, जैसे आप कोई गाड़ी चला रहे हैं और आपके सामने कोई ऑब्जेक्ट सडनली आ जाता है, तो आप क्या करिएगा, आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले आपको ब्रेक दबाना है, जहाँ तक हो सके आपको ब्रेक दबाना। उसके बाद अगर आपके पास टाइम बचे तो फिर आप जो है Clutch दबाकर गियर कम कर रहे हैं। नए भी टाइम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सबसे पहले आपकी गाड़ी रुक जाएगी, उसके बाद जो है आप गियर कम करना चाहें तो कम करें, नहीं तो गाड़ी अगर बंद हो जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। सबसे मेन जो प्रॉब्लम थी जो आपके आगे सडनली जो है एक ऑब्जेक्ट आ जाता है, उससे आपको बचने के लिए डायरेक्ट आपको प्रेस कर देना है ब्रेक, कोई प्रॉब्लम उससे नहीं होने वाली है। उसके बाद बात कर लेते हैं जैसे कि आप हाईवे पर चल रहे हैं और आपको अपनी जो स्पीड है उसे थोड़ी सी स्पीड कम करनी है, जैसे कोई आगे में ब्रेकर आ गया या कुछ थोड़ा सा गड्ढा है जिससे कि आप आसानी से पार कर सकते हैं, उसके लिए क्या आपको Clutch दबाना चाहिए? नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है, आपको हल्का सा ब्रेक दबा के भी आप जा सकते हैं। आपको ध्यान देना है कि आपकी जो गाड़ी की स्पीड है वो आपके एक निर्धारित स्पीड से कम नहीं होनी चाहिए। तो जो मैंने आपको निर्धारित स्पीड गियर के हिसाब से बताया उससे कम होनी नहीं चाहिए। जैसे आपकी गाड़ी 50 से कम जाती है तो आप जो है डाउन शिफ्ट एक कर लें। जैसे आप सिक्स गियर पर चला रहे हैं या फाइव गियर पर चला रहे हैं तो 40 से आसपास अगर आपकी गाड़ी जाती है तो डाउन शिफ्ट करना आप शुरू कर दें, डाउन जाए। अगर थर्टी पर आती है तो फोर्थ पर आप आ जाए। इस तरह से जो है धीरे धीरे आप डाउन होते हैं चलाएँ। लेकिन अगर आपको हल्की सी ब्रेक लगानी है, दस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार कम करनी है, तो आप जो है हल्का सा ब्रेक लेके भी काम चला सकते हैं। ये उन लोगों के लिए अभी प्रॉब्लम वाली बात होगी जो अभी नए नए जो है गाड़ी चलाना सीख रहे हो, क्योंकि धीरे धीरे जो है ये हैबिट सब में बन जाती है। अगर नहीं भी बन रही है तो आप ऐसा बना लें, आपको जो है माइलेज बढ़ेगी ही, क्योंकि जब जितने बार आप Clutch दबाइएगा उतनी जो है आपकी माइलेज डाउन होती जाएगी। जितने आप गियर कम करिएगा उतनी माइलेज आपकी डाउन होती जाएगी। तो आपको अगर हल्की सी ब्रेक चाहिए तो हल्की सी ब्रेक के लिए आपको Clutch की कोई ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट चला के निकल भी सकते हैं। तो बस उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद है तो वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सीट बेल्ट लगाएं, हेलमेट पहने, सुरक्षित ड्राइव करें। Thank you very much.